नमो अरहंताणम नमो अरहंताणम। वैर का अनुबंध, अध्याय नौ। कल वसंतोत्सव है। यह जनता का आनंदमय त्योहार है। राजा ने सोचा, इतने वर्षों तक मैं वसंतोत्सव में जाता था। कल युवराज को भेजकर देखना है कि इस उत्सव में होने वाले राग रंग से युवराज का मन प्रभावित होता है या नहीं। अगले दिन वसंतोत्सव का त्योहार। नगरी के लोग नगर के बाहर आ जा रहे थे। युवराज समरादित्य भी सादगीपूर्ण वेशभूषा में राजभवन से निकला। वहाँ से महामंत्री के साथ एक स्वर्ण रथ में बैठ तथा अन्य रथों में चारों मित्र तथा अन्यान्य राजवर्गीय लोग बैठकर नगर के बाहर आ पहुँचे। यह आयोजन नगर से मात्र एक कोस की दूरी पर सिप्रा नदी के तट पर होता था। राज्य की ओर से वहाँ अनेक सुविधाएँ उपलब्ध थी। स्थान स्थान पर खाद्य और पेय की सामग्री बेचने वाले छोटे बड़े हाट, नृत्य कला प्रदर्शित करती हुई नर्तकियाँ, झूलों का प्रबंध आदि किया गया था। नाना प्रकार की क्रीड़ा करने वाले कलाकार अपने अपने तंबुओं में अपनी अपनी क्रीड़ा प्रदर्शित कर लोगों को आकृष्ट कर रहे थे। नगरी के बाहर आए हुए अपने युवराज को देखकर जनता ने जय जयकार किया। महामंत्री युवराज को विलास के अनेक दृश्य दिखा रहा था। वह चाहता था कि युवराज श्री इन दृश्यों के प्रति आकृष्ट होकर विरक्ति से अनुरक्ति की ओर आ जाएगा। वे अपना प्रयास कर ही रहे थे कि युवराज समरादित्य की दृष्टि एक कोड़ी पर पड़ी। उसका शरीर कोड़ से गल गया था। अंगुलियाँ गल कर नष्ट हो गई थी। नाक का केवल चिन्ह मात्र था। सब गल कर उसका रूप विभत्स हो गया था। शरीर पर मक्खियाँ भिनभिना रही थी। यह दृश्य देखकर युवराज ने सारथी से पूछा, यह क्या नाटक है? सारथी बोला, देव, यह नाटक नहीं, व्याधि से पीड़ित एक पुरुष है। सारथी, अपने नगर में ऐसी व्याधि क्यों रहती है? बेचारे का शरीर कैसा बदरूप हो गया है? युवराज श्री, यह असाध्य रोग है, इसका निवारण सहज नहीं। युवराज विचारों में डूब गया। रथ आगे बढ़ा। युवराज ने देखा कि एक अति वृद्ध दंपति लड़खड़ाते हुए मार्ग पर चल रहे हैं। उनकी दशा करुणाजनक थी। युवराज ने महामंत्री से पूछा, इन दोनों को कौन पीड़ित कर रहा है? महामंत्री बोला, युवराज श्री, वे स्वयं अपनी वृद्धावस्था से पीड़ित है। युवराज ने पास चल रहे सेनापति को बुलाकर कहा, सेनापति जी, लोगों को सताने वाली इस वृद्धावस्था को अपने राज्य से बाहर निकाल दो।
अन्नदाता, यह कालगत अवस्था है, किसी से भी इसका प्रतिकार नहीं हो सकता। क्या हमारी भी यही दशा होगी? हाँ, इसका कोई अपवाद नहीं होता। रथ आगे बढ़ रहा था। युवराज का मन संसार की विचित्रता का चिंतन करने में मग्न था। इतने में ही हाहाकार का करुण स्वर युवराज के कानों में टकराया। अनेक लोग अर्थी को लेकर शमशान की ओर बढ़ रहे थे। सभी की आँखें गीली थी। युवराज ने यह दृश्य देखा और पूछा, यह क्या नाटक है? सारथी बोला, युवराज श्री, यह नाटक नहीं है। एक, एक धनाढ्य सेठ की मृत्यु हो गई। उसको शमशान ले जाया जा रहा है। उसके घर वाले, परिवार वाले विलाप कर रहे हैं, रो रहे हैं। मृत्यु क्या होती है? युवराज श्री, सांसारिक प्राणियों की यह अनिवार्य स्थिति है। राजा या रंक, गरीब या धनी, मूर्ख या विद्वान, स्त्री या पुरुष, वृद्ध या जवान, सभी इसके विषय हैं। यह आती है तब संसार के सारे संबंध विसंबंध बन जाते हैं। तो क्या मुझे भी इन सभी अवस्थाओं, रोग, जरा और मृत्यु का शिकार बनना पड़ेगा? हाँ युवराज श्री, इसका कोई अपवाद नहीं हो सकता। इन सारी घटनाओं को देखकर युवराज समरादित्य का मन अत्यंत उद्वेलित हो गया। सांसारिक संबंधों से मन उद्विग्न हो गया और वह विरक्ति के ज्वार को अपने में समेटे राजभवन पहुँचा। वसंतोत्सव के बहाने महाराजा जो चाहते थे वह नहीं मिला। उसका परिणाम विपरीत ही हुआ। महाराजा ने महामंत्री और राजपुरोहित से विचार विमर्श किया। तीनों इस विचार से सहमत हुए कि युवराज को काम शास्त्र की शिक्षा के लिए किसी योग्य गणिका के वहाँ भेजना चाहिए। इससे काम शास्त्र का भी अध्ययन होगा और संभव है युवराज श्री का मन भी उसमें रम जाए। अयोध्या नगरी में काम सेना गणिका को की बहुत प्रसिद्धि थी। वह अभी अठारह वर्ष की थी, परंतु चौसठ कलाओं की जानकार थी। वह काम शास्त्र में निष्णात थी। यह निश्चय किया गया कि युवराज समरादित्य को गणिका काम सेना के पास भेजा जाए। महारानी ने जब यह सुना तो वह तत्काल महाराज के पास आई और कहा, प्राणनाथ, गणिका के घर भेजना निरपवाद मार्ग नहीं है। उसमें अनेक विडंबनाओं का सामना करना पड़ता है। निरपराध निरपवाद मार्ग है कि हमें युवराज को विवाह बंधन में बाँध देना चाहिए। लोकोक्ति भी है, तरुण लड़के को खूंटी से बाँध देना ही अच्छा है। एक दिन महाराजा ने समरादित्य को बुलाकर कहा, वत्स, ताम्रलिप्त के महाराजा खड़ग सेन की दो कन्याएँ हैं। वे गुण और सौंदर्य में अपूर्व है।
महाराजा मेरे मित्र हैं। वे अभी धर्म संकट में फंसे हुए हैं। उनकी दोनों कन्याओं ने जब से तुम्हारी छवि देखी है, तब से उन्होंने यह प्रतिज्ञा कर ली है कि तुम्हारे अतिरिक्त वे किसी को पति रूप में स्वीकार नहीं करेगी। हम क्षत्रिय हैं। क्षत्रियों की यह परंपरा है कि राजकन्याएँ स्वयंवरी होती है। विभ्रम विभ्रमवती और कामलता दोनों ने तुम्हारा मन से वरण कर लिया है, इसलिए हमें उनकी लाज रखनी है। यह सुनकर समरादित्य विचारमग्न हो गया। उसका मानसिक द्वंद्व चलता रहा। एक मन कहता, अरे भोले, पिताजी के आदेश की अवहेलना क्यों कर रहे हो? तुम्हें राजा बनना है, जीवन का लंबा सफ़र तय करना है। जीवन संगिनी का इसमें होना अत्यंत आवश्यक है। हाथ में आए इस स्वर्णिम अवसर को मत खो। तो दूसरा मन कहता, भोगों के भंवर जाल में मत फंसो, यह मृग मरीचिका मात्र है। याद रखो, भोगो न मुक्ता, वयमेव मुक्ता। भोगों का कभी अंत नहीं आता, भोगने वाला स्वयं समाप्त हो जाता है। कुमार, तुम सोचो, अध्यात्म भावों की उत्पत्ति यदा कदा ही होती है। उन भावों को पकड़ो और उन्हें अपने स्थायी निधि बना लो। युवराज समरादित्य का मन निर्द्वंद नहीं हुआ, विचार चलते रहे। कभी पहला मन प्रथम पंक्ति में आता, अपना आसन बिछाता और तो कभी दूसरा मन उस पर हावी हो जाता। चारों मित्रों ने युवराज के विवाह की बात सुनी। एक मित्र अशोक ने कहा, युवराज श्री, फिर आपकी आध्यात्मिक साधना का क्या होगा? मित्र, कंचन की विशुद्धि अग्नि से ही होती है। माता पिता के मन को पीड़ित करना संतान के लिए हितकर नहीं होता, युवराज ने कहा। निश्चित तिथि में युवराज समरादित्य का विवाह हो गया। दोनों युवराज्ञियों को देखकर सभी लोग आश्चर्यचकित रह गए। उनका रूप और लावण्य बेजोड़ था। दोनों समान दिखती थी। उनको अलग अलग पहचान पाना कठिन होता था। सुहागरात। जब युवराज समरादित्य अपने शयन कक्ष में गया, तब दोनों पत्नियाँ चंद्र के समान शोभित हो रही थी। स्वामी को भीतर आते देख वहाँ बैठी हुई दासियाँ खंड से बाहर आ गई। फिर विभ्रमवती और कामलता दोनों ने उठकर स्वामी के कंठ में एक एक पुष्पमाला पहना दी। इतने में युवराज ने कहा, मैं तुम्हारी मालाएँ अवश्य स्वीकार करूँगा, उससे पूर्व मैं कुछ पूछना चाहता हूँ। दोनों प्रश्न भरी दृष्टि से स्वामी को देखने लगी। युवराज ने कुछ व्यवहारिक प्रश्न पूछने के बाद कहा, क्या तुम दोनों मेरा कल्याण चाहोगी या कल्याण? हम सदा आपके कल्याण की कामना करती हैं और कामना करती रहेंगी।
यदि तुम मेरी कल्याण यात्रा में सहगामिनी बन सको तो हम तीनों का जीवन मंगलमय हो सकेगा, युवराज ने कहा। कामलता बोली, स्वामी, आप बात, आपकी बात रहस्यमय है, हमें समझ में नहीं आई। एक आर्य नारी का कल्याण मार्ग है अपने स्वामी का अनुकरण करना। युवराज बोले, भवाटवी में चक्कर लगाते लगाते अनंत काल बीत गया। मनुष्य भव प्राप्त होना दुर्लभ है। इस प्राप्त मनुष्य भव को हम सार्थक करें। यही हमारा परम कर्तव्य है। संसार में सब कुछ क्षणिक है। एक आत्मिक सुख ही शाश्वत है। हमें उसकी प्राप्ति के लिए पुरुषार्थ करना चाहिए। स्वामी, पुरुषार्थ, सामान्य पुरुषार्थ से तो बात बनती नहीं। प्रबल पुरुषार्थ सबके लिए शक्य नहीं, क्योंकि अर्थ, काम, विभ्रमवती ने कहा। युवराज ने कहा, प्रबल पुरुषार्थ हमारे लिए शक्य है। हमने जीवन को समझा है और उसके कल्याण के लिए कुछ कर गुजरने का संकल्प भी जानते हैं। तुम दोनों बुद्धिमती हो, शास्त्रों के मर्म को जानती हो, अधिक क्या कहूँ? यदि तुम मोह और आसक्ति का त्याग कर कल्याण मार्ग की ओर अग्रसर होने का संकल्प करती हो तो हम तीनों का निश्रेयस संभव है। यह सुनकर नववधुओं का मन विकल्पों से भर गया। क्या सोचा था और क्या हो रहा है? इस विचार मार्ग पर उनका मन उछलने लगा। परंतु अध्यात्म की नई सरणी की योजना उनको भा गई। उनका मन उत्साह वृद्धिगत हुआ। कर्मों के क्षयोपशम का उचित निमित्त मिला और कुछ ही क्षणों बाद विभ्रमवती ने कहा, नाथ, आप हमारे मार्गदर्शक बनकर हमारी नैया पार लगाएँ, हम तैयार हैं। कामलता भी बोली, मेरी भी यही स्थिति है। काम भोग से निवृत्त होने के लिए चित्त चंचल है। आप मार्ग बताएँ। वाह वाह, मैं धन्य हो गया। कल्याण मार्ग के ऐसे साथी भाग्यवान को ही मिलते हैं। हमें विषयाशक्ति को छोड़कर संयम मार्ग ग्रहण कर लेना चाहिए। उसी समय दोनों बहनों ने कहा, आपकी अनुमति और कृपा से हम इसी क्षण जाव जीवन विषय भोग का त्याग करती हैं। युवराज समरादित्य अत्यंत प्रसन्नता पूर्वक बोला, तुम दोनों की यह हलुकर्मिता मुझे अत्यंत आनंददायी लग रही है। तुम धन्य हो, परमार्थ की ज्ञात्री हो, महान नारी रत्न हो। मैं भी जाव जीवन ब्रह्मचर्य व्रत स्वीकार कर तुम्हारी माला का अधिकारी बनता हूँ। दोनों पत्नियों ने पति के कंठ में मालाएँ अर्पित की। युवराज ने भी अन्य पुष्प मालाएँ दोनों बहनों के कंठ में आरोपित की।
शुभ अध्यवसाय की धारा वृद्धिगत हो रही थी। उस प्रवर्धमान धारा से युवराज को अवधि ज्ञान की प्राप्ति हुई। उसने अतीत के भव देखे, हृदय वैराग्य भावना से ओतप्रोत हो गया। आज के लिए इतना ही। आगे क्या होगा जानेंगे अगले एपिसोड में। तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय जिनेन्द्र।
Subscribe the channel and share the video. Thank you Arjun Mukherjee for shooting and editing my video.